Hello friends, welcome to chahat creation. आज की वीडियो में हम ये डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। ये एट रोज़ का डिज़ाइन है और इसे बनाने के लिए हम फोर के मल्टीपल में फंदे लेंगे और थ्री फंदे हम एक्स्ट्रा रखेंगे। ये इस डिज़ाइन की फ्रंट साइड है और ये इस डिज़ाइन की बैक साइड है। ये डिज़ाइन रॉन्ग साइड से बनना स्टार्ट होगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये हमारी राइट साइड है। सबसे पहले इसमें हम एक एक्स्ट्रा रो बनाएंगे। एक फंदा ऐसे ही स्लिप कर लेंगे, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री। धागा आगे की तरफ ही रखेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री। एक फंदा स्लिप कर लेंगे, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री। एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा हमें आगे की तरफ ही रखना है। लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। इस रो को कंप्लीट करने के बाद अब यहाँ पे हम रॉन्ग साइड से अपना डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। हमारी फर्स्ट रो जो है डिज़ाइन की वो रॉन्ग साइड से बननी स्टार्ट होगी। फर्स्ट रो, इसमें हम सभी फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। ये रॉन्ग साइड की रो है और इसमें हम सभी फंदे उल्टे उल्टे बना के इस पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो राइट साइड, इसमें हम ये सभी फंदे सीधे सीधे बनाएंगे। सेकंड रो राइट साइड, इसमें हम सभी फंदे सीधे बना के इस पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। Third row wrong side, wrong side की रो में सभी फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे और थर्ड रो को कंप्लीट करेंगे।
फोर्थ रो राइट साइड, इसमें हम एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, धागा आगे की तरफ ही रखेंगे। यहाँ पे हम एक फंदा ऐसे स्लिप कर लेंगे, एक फंदा उल्टा। अब यहाँ पे हम ये देखिए, यहाँ से हमने धागा आगे करके एक फंदा स्लिप किया था, तो इस धागे को यहाँ से उठाएंगे इस तरह से और ये दो फंदों का एक बना देंगे। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा आगे की तरफ ही रखेंगे, एक फंदा स्लिप कर लेंगे, एक फंदा उल्टा। अब नीचे से हम इस फंदे को उठाएंगे, यहाँ ऐसे लेके आएंगे और ये दो फंदों का एक बना देंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब नीचे से धागा लेके आएंगे ऐसे और ये दो फंदों का एक बना देंगे। लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। Fifth row wrong side, wrong side की रो में सभी फंदे उल्टे ही बनेंगे। ऐसे ही आप इस पूरी रो को कंप्लीट कर लीजिए। सिक्स्थ रो राइट साइड, इसमें हम ये सभी फंदे सीधे सीधे बनाएंगे। सिक्स्थ रो में सभी फंदे सीधे बना के आप इसे कंप्लीट करिए। Seventh row wrong side, wrong side की रो में सभी फंदे उल्टे ही बनाने हैं। इसे आप कंप्लीट कर लीजिए। एट्थ रो राइट साइड, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। अब यहाँ से हम इस फंदे को उठाएंगे, ऐसे आगे लेके आएंगे और ये दो फंदों का एक बना देंगे। एक फंदा उल्टा।
धागा आगे की तरफ ही रखेंगे और एक फंदा स्लिप कर लेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे और यहाँ से हम एक फंदा उठाएंगे और ये दो का एक बना देंगे, एक फंदा उल्टा, धागा आगे की तरफ ही रखेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, यहाँ से एक फंदा उठाएंगे और ये दो फंदों का एक बना देंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे और लास्ट के दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। एट्थ रो कंप्लीट करने के बाद हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आगे हम रो वन से रो एट्थ को आगे आगे रिपीट करेंगे। Thank you.